हम देखते हैं आज के युवा में बड़ा ही जोश है अपने आप को प्रूफ करने का, अपने आप को समाज के सामने, दुनिया के सामने, अपने परिवार के सामने साबित करने का कि मैं भी कुछ कर सकता हूँ, मैं भी करियर में आगे बढ़ सकता हूँ। लेकिन सबसे बड़ी परेशानी उसकी सोच के आड़े जो आती है वो है उसका फोकस ना कर पाना अपने काम के लिए, सही ऑप्शन का ना चुन पाना अपने लिए। हम देखते हैं कि जो हमारा युवा है वो किसी एक वर्क को या किसी एक जॉब को सेलेक्ट करता है अपने लिए और उस पर दिन रात मेहनत करता है। वो चाहता है कि जल्द से जल्द उसमें उसे तरक्की मिले, वो आगे बढ़े, लेकिन कहीं ना कहीं उसको ये एहसास होने लगता है उस जॉब को या उस करियर को पाकर के अरे ये चीज़ तो, ये करियर या ये चीज़ तो मेरे लिए थी ही नहीं, मुझे तो इससे और अच्छा कोई ऑप्शन जो था वो अपने लिए चुनना चाहिए था। फिर वो उसके लिए मेहनत करने लग जाता है, उसके लिए वक्त देना शुरू कर देता है, जो कि उसकी कामयाबी में सबसे बड़ा रोड़ा साबित होता है। अगर आप देखें कि जो जो टाइम, जो वक्त आपने अपने पहले जॉब के लिए या पहले करियर के लिए लगाया, वही वक्त, वही सही वक्त अगर आप अपने सही ऑप्शन को चुन के लगाते तो आज आप और ज़्यादा तरक्की कर सकते थे अपने काम में। क्योंकि जो काम, जो करियर आपने चुना है, आप पहले उस पर फोकस करिए। आप खुद से पूछें कि अगर आप ये चुन रहे हैं तो क्या ये आपके लिए मुनासिब है, सही है, आप इसे और आगे कंटिन्यू कर सकते हैं? अगर जवाब मिलता है हाँ, तो आप उस ऑप्शन को चुनिए। और अगर आपके अंदर से आवाज़ आती है कि नहीं, मैं इसे आगे नहीं ले जा सकता, तो कोई और बेहतर ऑप्शन चुनिए और उस पर वक्त लगाइए, उस पर अपना जहन लगाइए, मेहनत लगाइए, जिससे आपको कामयाबी जल्द से जल्द मिले, आप अपने आप को प्रूव कर सकें, आपको इतनी उलझनों का सामना ना करना पड़ सके। जैसा किसी ने क्या खूब कहा है कि ताउम्र गुजर गई कुछ पाने में, कुछ ना पा सके कुछ और की तमन्ना में। तो अपने आप को फोकस करिए जो भी वर्क आप कर रहे हैं सही दिशा में, क्योंकि अगर युवा ही भटका रहेगा तो देश को संतुलन कैसे मिलेगा? आप खुद सोच के देखें कि अगर आपके देश का या आप आपका अपने परिवार का कोई बच्चा जो है वो फोकस नहीं है अपने काम को लेकर, तो जाहिर सी बात है माँ बाप भी जो है वो फ़िक्रमंद रहते हैं और देश को भी इंतज़ार रहता है कि कब हमारा युवा इस काबिल होगा कि वो हमारे देश की बागडोर को संभालेगा, वो करियर को आगे लेके जाएगा औरों के लिए जो ऑप्शन उसने अपने खुद के लिए चुना है। इसलिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप एक सही ऑप्शन का चुनाव अपने लिए करें और उस पर मेहनत करें और उसे कंटिन्यू करें।
उस पर लगातार मेहनत करें। देखिए, कोई भी आप ऑप्शन चुनेंगे उसमें उतार चढ़ाव ज़रूर आते हैं। कोई भी आ, ऐसा करियर नहीं है आपको झट से रातों रात अमीर बना दे या आप दौलतमंद हो जाएं, ऐसा कुछ नहीं होता। मेहनत करना पड़ती है, धीरे धीरे ही आपको सक्सेस मिलती है, आप आगे कामयाब हो सकते हैं। बस ज़रूरत इस बात की है कि हमारा युवा ये समझे कि जो भी वो करियर ऑप्शन अपने लिए चुन रहा है वो सही है या नहीं है, क्या वो उसे आगे कंटिन्यू कर पाता है या नहीं, और उस पे और वो क्या वर्क करे जिससे उसे जल्द से जल्द और बेहतरीन तरक्की को देखने का एक जो कहते हैं ना मज़ा है वो हासिल हो सके, एक दर्जा हासिल हो सके। तो मेरी तमाम युवाओं से यही अपील रहती है कि आप अपने काम पर फोकस करो। देखो, जब तक आप अपने वर्क पे, अपने काम पे फोकस नहीं करोगे, सही ऑप्शन नहीं चुनोगे, तो आपको कामयाबी भी नहीं मिलेगी। आपने देखा है ना, आपको कहीं किसी मंजिल पे जाना है या किसी दोस्त के घर जाना है और अगर आप रास्ता भूल जाते हैं तो आप वक्त पे उस जगह, उस दोस्त के पास नहीं पहुंच पाते और आप भटकते रहते हैं। लेकिन आपको सही पता हो, सही रास्ता पता हो, सही गाइडेंस आपके पास हो, तो आप बहुत जल्द वहाँ पहुँच जाते हैं। टाइम तो लगता है लेकिन आप सही वक्त पर और बहुत जल्दी पहुँच जाते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपने लिए जो भी ऑप्शन चुने वो प्लीज़ बहुत सोच समझ के चुने, ताकि आपको कामयाबी जो है वो जल्द से जल्द मिले और आपके पेरेंट्स को, आपके समाज को, आपके देश को आपको नाज़ हो सके। हमें भी ये लगे कि हाँ, हमारा जो युवा है वो हमारे लिए, हमारे देश के लिए सच में प्रगतिशील है।